मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही टेस्टी और सिंपल सी recipe pasta की, पास्ता मैक्रोनी की recipe जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में बहुत ही आसान है, कोई भी बना सकता है इसे। और ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनकर तैयार होने वाला है। बनाने में इसे सिर्फ पंद्रह मिनट लगेंगे और खाने के बाद आपको यकीन नहीं होगा कि आपने खुद से बनाया है, इतनी अच्छी लगती है टेस्टी और बहुत ही कम चीज़ों से बनाने वाला है ये पास्ता। तो चलिए recipe को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ऑयल डाला है और बटर डाला है। ऑयल और बटर दोनों चीज़ों लेके हमें बहुत ही अच्छा पास्ता बनता है। और फिर मैंने उसके बाद डाला है हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आपको अदरक लहसुन नहीं डालना है तो स्किप कर सकते हैं। फिर मैंने बारीक कटा हुआ प्याज डाला है, बड़ा प्याज था। और जैसे ही प्याज भून जाएगा, थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा, उसे हम टमाटर डाल देंगे। और टमाटर हमें डाल के अच्छे से पका लेना है थोड़ी देर तक। फिर उसके बाद हम नमक डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर और ये पास्ता मसाला मैंने डाल दिया है। डाल के हमें अच्छे से मिक्स करते रहना है और जब तक अच्छे से गल ना जाए हमें तब तक इस टमाटर को पकाते रहना है। लास्ट में ये मेयोनीज़ मैं डाल रही हूँ, वाइट सॉस मेयोनीज़ है। और अच्छे से देखिए इसका पेस्ट बनकर तैयार है। और मैंने पास्ता पहले ही बॉईल करके रख लिया था, मैंने आपको दिखाया नहीं था। और मैंने इसमें ठंडा पानी बस डाल दिया है, कुछ ऑयल नहीं डाला है, नमक भी नहीं डाला है। और देख सकते हैं आप ये पास्ता भी बिल्कुल तैयार है। तो मैं बनाए वाले पेस्ट में डाल देती हूँ और डाल के अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। मैंने तड़के में हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं, बच्चे आपके नहीं खाते हरी मिर्च, तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए पास्ता बल बनकर बिल्कुल रेडी है। तो अब सर्व कर लेते हैं। देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी बहुत ज़बरदस्त बना था। अगर आप चाहें तो इसमें और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर, शिमला मिर्च। मैंने नहीं ऐड किया, मुझे ऐसे प्लेन ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप भी इस तरह से बना सकते हैं और अपने घर वालों को भी खिला सकते हैं। Recipe कैसी लगी ये ज़रूर बताएँ और ज़रूर से ये ट्राई करें। Recipe बहुत ही आसान सी recipe है, खाने में भी बहुत मज़ेदार। पास्ता बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। ये मेथड से आप ज़रूर बना के देखें, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। अगर आप इसमें चीज़ डालना चाहें तो वो भी बहुत अच्छा लगता है इसके साथ। और बहुत ही बच्चों को तो चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद रहता है, तो आप चीज़ भी डालकर खा सकते हैं। अगर आपको चीज़ नहीं पसंद है, नहीं डालना चाहते तो नहीं डालें। वैसे भी प्लेन में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो एक बार ये recipe ट्राई ज़रूर करें और ये recipe कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। और अगर recipe अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें। और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नए नए वीडियोस देखने के लिए कमेंट करें। तब तक के लिए नमस्कार। फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ, एक और वीडियो के साथ।